एक पिक्चर भारत देश में अभी अभी आपने सुनी होगी, द केरला। उस पिक्चर में छोटी सी कहानी मैं आपको सुनाता हूं क्या है। उस पिक्चर में एक छोटी सी कहानी है। हिंदू लड़की होती है और एक मुसलमान लड़की होती है। वो हिंदू लड़कियों को बहलाकर फुसलाकर और अपने धर्म में वो उसे कन्वर्ट करना चाहती है। अपने मुसलमान भाइयों से, मित्रों से वो इन्हें मिलाती है और वो बताते हैं कि तुम्हारे भगवान में क्या है, कृष्ण भगवान ने इतनी सारी स्त्रियों से विवाह किया, ऐसा ऐसा पाठ तुम्हें पढ़ाया जाता है। अरे हमारे भगवान के बारे में कभी पूरा ज्ञान प्राप्त करो तो जानो कि भगवान भगवान कृष्ण है। कल की कथा में मैंने बताया था कि वो गोपियां जो थीं, भगवान की अन्य अनेक पत्नियां थीं जो, वो हर युग में कृष्ण को पति रूप में प्राप्त करने वाली भक्त जब भगवान को पति के रूप में चाहती थी तो भगवान ने उन सबको पत्नी होने का परम सौभाग्य दिया। वो भगवान हैं जो एक उंगली से पहाड़ उठा सकते हैं, जो कालिया नांग पर नृत्य कर सकते हैं। वो 16,108 विवाह करें तो उनमें कोई दोष नहीं है। वो इंसान नहीं है, वो इतना सा मुंह खोल के ब्रह्मांड भी तो दिखाते हैं। लेकिन हिंदू लड़कियों को उसने कैसे बरगलाया कि तुम्हारे भगवान ने इतने विवाह किए, ऐसा हुआ वैसा हुआ। और उन हिंदू लड़कियों को बरगलाकर और उन्होंने अपने धर्म में कन्वर्ट कराया, उन लड़कियों को ले जाकर उनका शोषण करवाया और बाद में आतंकी संगठन में उन्हें सम्मिलित कर दिया। और वही लड़कियां जो हमारी बहन बेटियां थीं, वही लोग बंदूक लेकर के हमारे भारत के बच्चों को, माँ बहन बेटियों को मारने के लिए आतंकवादी बनकर के देश की सेना को मारने के लिए तैयार हैं। उनमें से एक लड़की भागकर आई और उसने अपने पिता से कहा, पिताजी मैं आतंकवादी हो चुकी हूं। अरे बेटी तुम क्यों हो गई आतंकवादी? तब उस बेटी ने कहा, मेरे आतंकवादी होने का सबसे बड़ा जिम्मेदार आप स्वयं हैं। बेटी मैं कैसे जिम्मेदार हूं? उस बेटी ने कहा कि तुमने हमें राम और कृष्ण के बारे में, अपने धर्म के बारे में बताया होता तो हम अपने धर्म को छोड़कर कभी दूसरे धर्म में ना गए होते। सही वक्त पर अपनी बेटियों को, अपने बेटों को अपने धर्म का ज्ञान नहीं दोगे तो वो दूसरे धर्म में जा सकती हैं, संभावनाएं हैं, कल रोते रहना। इसलिए राम के बारे में, कृष्ण के बारे में, चैतन्य महाप्रभु के बारे में अपनी बेटियों को, अपने बेटों को ज्ञान दो, समझाओ राम कौन है, कृष्ण कौन है।
समझो अपने सदग्रंथों के बारे में। एक लड़की एक लड़के से विवाह करती है, मुसलमान लड़के से, और वो लड़का ले जाकर हनीमून मनाने के बहाने उसे विदेश ले गया, एक मुस्लिम कंट्री, मुस्लिम देश ले गया, और उस देश में उसे 70 लाख रुपए में बेच दिया। सच्ची घटना बोल रहा हूं, 70 लाख में बेचा। खरीदने वालों ने उसके साथ क्या किया? देह व्यापार में भेज दिया। अब वो वैश्या की तरह देह व्यापार करती है। जैसे तैसे उसने भाग कर किसी से कहा, भैया हमें जरा एक फोन करने दो। अपनी माँ को उसने बात की, माँ मैं माफी मांगती हूँ आपसे। क्यों? जब तुम समझाती थी कि इस लड़के से विवाह ना करो तो मुझे लगता था तुम गलत थी, पर माँ मुझे 70 लाख में बेच दिया है। ऐसी कितनी लड़कियों से प्यार का ये बहाना कर करके प्यार के बहाने ले जाते हैं, और विदेशों में जैसी तुम्हारी शकल सूरत होती है वैसे दाम मिल जाते हैं। तुम जरा ज्यादा सुंदर होगी तुम्हारे ज्यादा पैसा मिलेंगे, तुम जरा सांवली होगी तुम्हारे कम पैसे मिलेंगे। विदेशों में भारत से जाकर लव जिहाद क्या है? यही तो है, प्यार के बहाने ले जाकर और देह व्यापार में घुसा दिया जाता है बहन बेटियों को। और ये हमारी बहन बेटियां ना जाने कब समझेंगी।